Hello friends, welcome to Mantra. Final Cut Pro ten के बेसिक video editing tutorial में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम आपको बताएंगे Connecting editing के बारे में, जो कि एक प्रीवियस वर्जन के हिसाब से नया टर्म है और नई टेक्निक है जिसके हिसाब से एडिटिंग एफ सी पी टेन में होती है। कनेक्ट एडिट्स, Connecting clip यानी आने वाली क्लिप मेन स्टोरी लाइन के ऊपर किसी क्लिप के साथ कनेक्ट होती है। इसके कनेक्टिंग करने के लिए आपको स्किमर और प्ले हेड की पोजीशन के बारे में हमने कई बार आपको बताया है, वही कंडीशंस हैं। आपको स्किमर या प्ले हेड की हालात में स्किमर को ये फॉलो करता है, यदि स्किमर टाइमलाइन पे नहीं है तो वह प्ले हेड को फॉलो करेगा। कनेक्ट एडिट करने के लिए ये जो क्लिप्स आपको ऊपर दिखाई पड़ रही हैं ये एक दूसरे से कनेक्ट हैं। जिस पोजीशन पे आप चाहें वहाँ इनको कनेक्ट कर सकते हैं और ये इन फ्यूचर में इसी फ्रेम पर इसी पोजीशन पे रहेंगी। जैसे हम यहाँ पर कोई क्लिप Connect clip करना चाहते हैं, Connect clip का प्रयोग हम बेसिक तौर पे क्लिप पे कटवेज ऐड करने के लिए, टाइटल्स ऐड करने के लिए या साउंड को सिंक्रोनाइज करने के लिए Connect clip का प्रयोग करते हैं और ये बहुत ही उपयोगी ऑप्शन है जिससे क्लिप की पोजीशन, Connect clip की पोजीशन में कोई अंतर नहीं आता है और वो उसी पर कनेक्ट रहती है। इसका प्रयोग करने के लिए बहुत सिंपल तरीका है, जैसा कि हम आपको पहले एडिट में बता चुका हूँ। प्ले हेड की पोजीशन उस फ्रेम पे रखें या आपके स्किमर का उस पोजीशन पे रखें जहां पर आपको क्लिप को कनेक्ट करना है। यदि स्किमर होगा तो स्किमर की तरफ आएगा, प्ले हेड वर्क नहीं करेगा। हम यहाँ पर प्ले हेड और स्किमर एक पोजीशन पे रखते हैं और यहाँ पर उस क्लिप का चुनाव करते हैं जिस क्लिप को आप टाइमलाइन पे यहाँ पर कनेक्ट करना है। यहाँ पर से हम उस क्लिप सेलेक्ट कर लेते हैं और टाइमलाइन पे Connect clip के रूप में लाने के लिए हमारे सामने कई सारे तरीके हैं जिनका हम प्रयोग करते हैं। यहाँ पर आप स्क्रीन पे टूल ऑप्शन होता है connect the selected clip to the primary story line. यहाँ पर सदैव एक बात ध्यान रखना कि प्राइमरी स्टोरी लाइन पर क्लिप मौजूद हो या ना हो, Connecting clip सदैव प्राइमरी स्टोरी लाइन से ऊपर ऊपर ही आएगी। यदि ऑलरेडी कनेक्टेड क्लिप है तो यदि उसके उस पोजीशन पे आप, जैसे इस पोजीशन पे आप कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगी, यानी Connecting clip के ऊपर भी आप क्लिप को कनेक्ट कर सकते हैं। हम फिलहाल यहाँ पर प्लेहेड रखते हैं और इसको टाइमलाइन पे लाने के लिए या कनेक्ट Connecting clip के लिए प्रयोग करने के लिए यहाँ पर एक आइकन है आपका Connect clip, जिसका शॉर्टकट कमांड क्यू है। इसको क्लिक करके आप टाइमलाइन पर सेलेक्ट की गई क्लिप को Connecting clip के रूप में ला सकते हैं। Connecting clip एक तरीके से एक लेयर की तरीके से आती है और जिससे कि नीचे की जो मेन स्टोरी लाइन पर मौजूद क्लिप है वो नहीं दिखती है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, Connecting clip एक तरीके से ओवरले होती है नीचे की स्टोरी लाइन के लिए। यदि आपने ऊपर कोई वीडियो Connecting clip में डाला है तो नीचे की वीडियो आपको शो नहीं होंगी। इसलिए Connecting clip बनाने से पहले ध्यान रखना कि आपको नीचे की क्लिप आपको शो नहीं होंगी। और पूरा कार्य बेसिक एडिटिंग वाले सारे पर कार्य सामान्य तौर पर परफॉर्मेंस होंगे। Connecting clip को लाने के लिए इसके अतिरिक्त और तरीके हैं। क्लिप को सेलेक्ट करें और एडिट में जाएं। यहाँ पर भी आपको connect to primary story line Q shortcut command दिया गया है। यहाँ से क्लिक करके भी सेलेक्टेड क्लिप या पूरी क्लिप को टाइमलाइन पे लाया जा सकता है। यानी यहाँ देखिए आपको दो Connecting clip है, ये मेन स्टोरी लाइन है, ये इससे कनेक्ट है और ये इससे कनेक्ट है। यानी आप इसकी पोजीशन को अपने हिसाब से कनेक्ट कर सकते हैं और ये कनेक्टिंग एडिटिंग है। इससे आपकी ड्यूरेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बस इससे नीचे की मेन स्टोरी लाइन की वीडियो आपको प्रीव्यू मॉनिटर में दिखाई नहीं पड़ती हैं। ऊपर में जो Connecting clip है वो शो होगी। Connecting clip के लिए सदैव हम लोग कटवे शॉट्स का प्रयोग करते हैं, टाइटल्स को सुपर इम्पोज करते हैं या किसी साउंड को या बैकग्राउंड म्यूजिक को सिंक्रोनाइज करने के लिए भी Connecting editing का प्रयोग किया जाता है जो मेन स्टोरी लाइन पे कनेक्ट होती है। Connecting clip टाइमलाइन पे है और आपने नीचे की क्लिप को आप ओवरलैप कर दिया है या आपने यहाँ पे इसको डिलीट कर दिया है, तो ये देखिए यदि आप यहाँ पर ये कनेक्ट है, यदि ये डिलीट कर दी तो ये Connecting clip भी आपकी डिलीट हो जाएगी। यदि आप यहाँ पर इसको ओवरराइट करते हैं, जैसे यहाँ पर हमने डी प्रेस करके ओवरराइट किया, तो आपकी इस Connecting clip पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि आप रिप्लेस करते हैं मेन स्टोरी लाइन की क्लिप को तो भी आपकी एडिटिंग पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कनेक्टिंग लाइन को भी आप सामान्य तौर पर दोबारा से उसकी पोजीशन चेंज कर सकते हैं, यहाँ कहीं दूसरी लोकेशन पर उसको कनेक्ट कर सकते हैं। ये आपके बेसिक एडिटिंग में कभी भी इसकी पोजीशन को आप चेंज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक बार किसी क्लिप से कनेक्ट कर दिया तो वो उसकी पोजीशन को मूव नहीं किया जा सकता है या उसको ट्रिम नहीं किया जा सकता है या उस पर कोई इफेक्ट नहीं लगाया जा सकता है। सारे कार्य को किया जा सकता है Connecting clip में, जैसे कि किसी मेन स्टोरी लाइन की क्लिप पे जो फिल्टर, जो ट्रांजिशन, जो आप ऑपरेशंस कर सकते हैं, सारे ऑपरेशंस Connecting clip के ऊपर भी कर सकते हैं। यह है आपकी Connecting editing, यानी एक क्लिप में दूसरी क्लिप को कनेक्ट करना। कनेक्ट एडिट में सबसे फ़ायदेमंद यह होता है कि आप इससे किसी भी क्लिप को आप रिमूव नहीं होती है, कोई क्लिप इससे डिलीट नहीं होती है, बल्कि ये ऑटोमेटिक ऊपर के लेयर में आती जाती है। ये चाहे कनेक्ट टू कनेक्ट करें या मेन स्ट्रीम पे क्लिक करें या ऊपर की लेयर पे आएगी। यदि कोई क्लिप आ जाती है बीच में तो ऑटोमेटिक वो ऊपर या नीचे कनेक्ट हो जाती है। यदि आपने यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर देखिए पोजीशन ये है, ये यहाँ पे है और ये यहाँ पे, ये पहले से मौजूद है। यदि यहाँ पर हम कोई ऐसी क्लिप कनेक्ट करते हैं जिसकी लेंथ इस एरिया से ज़्यादा है तो आप यहाँ कनेक्टेड क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक ये ऊपर के लेयर में आ जाएगी, इसको ये रिमूव नहीं करेगी। Thank you for watching.